नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे YouTube channel Madhukipathshala पर। DCrate पर जो भर्तियां निकली हैं, हरियाणाकौशलरोजगारनिगम के तहत tgt शिक्षकों पर जो भर्तियां निकली हैं उसकी फुल डिटेल मैं इस वीडियो में आपके साथ डिस्कस करने वाली हूं। कैसे आप उसको अप्लाई कर सकते हैं, कौन-कौन से पदों पर भर्तियां निकली हैं, किन-किन बातों का आपको ध्यान रखना पड़ेगा ताकि आप किसी भी तरह की मिस्टेक से बच सकें। तो इस वीडियो को आप अंत तक ज़रूर देखें ताकि आपके सारे डाउट्स क्लियर हो सकें। ये देखिए, सबसे पहले तो मैं बात करूंगी कि कौन-कौन से सब्जेक्ट्स पे ये वैकेंसीज आई हैं। देखिए, TGT art, English, Hindi, science, mathematics, उसके बाद music, physical education, Punjabi, then Sanskrit, आपके लिए science, social science and Urdu, ये सब हमारे पास इसके सब्जेक्ट्स रहेंगे। अब बात करते हैं क्वालिफिकेशन की। क्या-क्या क्वालिफिकेशन आपको इसके लिए चाहिए। तीन चीज़ें हमारे पास इसके लिए नेसेसरी हैं। सबसे पहले तो आपकी बीए होनी चाहिए, बीए या बीएससी यानी कि बैचलर डिग्री आपके पास होनी चाहिए, वो भी 50% मार्क्स के साथ। ठीक है, आपने जो भी बैचलर में लिया हुआ था कि कॉमर्स है या फिर साइंस है या फिर आर्ट्स है, जो भी सब्जेक्ट्स आपने लिए हुए थे उसके अकॉर्डिंग आपके 50% मार्क्स उसके अंदर होने चाहिए। दूसरी बात, आपकी बीएड क्वालिफिकेशन आपकी होनी चाहिए। ठीक है, बीएड आपने क्वालिफाई किया हो। तीसरा, हमारे पास एचटेट क्वालिफाई होना चाहिए। ठीक है, आपके लिए एचटेट क्वालिफाई होना चाहिए। तो ये तीन तरह की तो एजुकेशन क्वालिफिकेशन है आपके लिए कि BA with 50% marks, then BEd, then HTET. ठीक है, अब उसके बाद ये चीज़ आती है कि कौन सी, अ, जो है बीएड जो है एडमिट करेंगे, तो वो हर तरह की बीएड है, जैसे आपने बीए के बाद फ-, 1 ईयर में किया हो या 2 ईयर में किया हो, या आजकल जो है ये एक और जो एक पॉलिसी है कि 4 इयर्स में आपकी बीएड भी हो जाती है और बीए भी हो जाती है, तो उसमें भी आप जो है अप्लाई कर सकते हैं। ठीक है, अगर आपने उस तरीके से बीएड किया है तो। ये हो गई है बात हमारी। दूसरा, आप कब से कब तक इसके आवेदन कर सकते हैं। आज 6 है, 6/10/2022 से लेकर के आप इसके लिए 7/11/2022 तक आवेदन कर सकते हैं। ठीक है, यानी कि आपके पास फुल मंथ है, एक मंथ जिसके लिए आपको आवेदन करने हैं, जिसमें आप आवेदन कर सकते हैं। ठीक है, तो एक महीना है आपके पास। अब हम बात करते हैं कि आप इसके लिए अप्लाई कैसे करेंगे। देखिए, इसके लिए जो इनकी ऑफिशियल वेबसाइट होती है कौशल रोजगार योजना है ना, अ, कौशल रोजगार के लिए, तो उस पे आप जाकर के अपना tgt की वैकेंसीज पर क्लिक करेंगे तो वहाँ पे आपको एक परफॉर्मा मिलेगा जिसको आपको फिल करना है। पहले तो आपसे वो सारी पर्सनल डिटेल्स मांगते हैं, उस पर्सनल डिटेल्स को आपने फिल करना है। ठीक है, then उसके बाद आपकी क्वालिफिकेशन डिटेल्स ये मांगेंगे। क्वालिफिकेशन में आपका जो भी, अ, मैट्रिक और, सेकेंडरी, ठीक है, यानी कि tenth plus two then BA, उनकी जो डॉक्यूमेंट्स हैं उनको आपको फिल करना है। यानी कि वहाँ पे मिलेगा आपको रोल नंबर, आपने कितने मार्क्स लिए, कौन-कौन से सब्जेक्ट्स थे सॉरी, फिर देन कितने मार्क्स लिए, कितने में से लिए, देन कितनी परसेंटेज बनती है। तो ये पूरा का पूरा ऐसे एक कॉलम मिलता है आपको, उस कॉलम में आपको जो है ये फिल करना होता है। इसी तरीके से आपको बीएड के मार्क्स करने पड़ेंगे, देन आपको एचटेट के लिए बताना पड़ेगा, ठीक है। एचटेट के लिए वही कि किस ईयर में आपने क्वालिफाई किया था, कितने मार्क्स के साथ किया था, ठीक है। वो परफॉर्मा पूरा फिल करने के बाद आप उसको वहाँ पे सेव कर देंगे। देन आपके जो है उसमें एक और चीज़ मैं आपको क्लियर कर देती हूँ कि ये जितने भी वैकेंसीज़ हैं ये कॉन्ट्रैक्चुअल बेस पे हैं, ठीक है, कॉन्ट्रैक्ट बेस पे हैं और इसके लिए परमानेंट नहीं होता है कभी भी, ठीक है। तो लेकिन हटते भी नहीं हैं, ये भी कंफर्म ही रहता है, लेकिन इसमें कॉन्ट्रैक्ट बेस पे ही रहेगा, ये चीज़ आपको क्लियर होनी चाहिए, परमानेंट मानकर कि इनको नहीं चलेंगे। इनका जो पे स्केल रहता है मोस्ट प्रोबेबली वो ट्वेंटी थाउजेंड के आसपास ही रहता है। फिर बाद में जो है प्रमोशंस होते रहते हैं तो उसके अकॉर्डिंग जो है इंक्रीमेंट लगते हैं। तो आपकी जो स्टार्टिंग होती है वो अठारह से बीस हज़ार पे जो है वो स्टार्टिंग होती है, ठीक है। तो इसमें भी आपको कोई कंफ्यूजन नहीं रहनी चाहिए कि आपको ये tgt जो हरियाणा की वैकेंसी होती है उसके बराबर पे स्केल देते हैं, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है, ठीक है। ये जो स्क्रीनिंग के बेस पे जो वैकेंसीज फिल की जाती हैं उससे बिल्कुल डिफरेंट होती हैं, इसलिए इसमें जो है पे स्केल थोड़ा कम रहता है, ठीक है। अब क्या रहता है कि क्राइटेरिया कि आपका सिलेक्शन किस तरीके से होगा। देखिए मैं आपको यहाँ पे क्लियर कर देती हूँ कि इसका जो सिलेक्शन होता है उसमें एग्ज़ाम नहीं होता, आपके ये एग्ज़ाम पे बेस्ड जो है वैकेंसीज नहीं निकलती हैं। ये आपके जो भी डॉक्यूमेंट्स आप फिल करते हो उसकी बेस पे मार्क्स लगते हैं और उस मार्क्स के बेस पे मेरिट लगती है। उस मेरिट के बेस पे जो भी हमारे पास बच्चे आ, कहते हैं कि टॉप पे रहते हैं उन टॉप्स का जो है सिलेक्शन हो जाता है, ठीक है। तो एग्ज़ाम नहीं होता है इसका, पहली बात तो। दूसरी बात कि जो आप डॉक्यूमेंट्स उसके अंदर फिल करेंगे, जैसे आपकी अगर टेट हुआ हुआ है या दो या तीन बार आपने टेट किया है तो एक ही बार ही एडमिट किया जाता है, फिर जिसमें जितने अच्छे मार्क्स रहते हैं आप वो डाल सकते हैं, ठीक है, क्योंकि उसमें मार्क्स की वैल्यू बढ़ जाती है। अगर आपने नेट क्वालिफाई किया हुआ है, आप आपने पीएचडी किया हुआ है तो भी आप उसके अंदर आप जो है ऑप्शंस होते हैं वो आप मेंशन कर सकते हैं। तो कुछ चीज़ें ऐसी हैं जो आपको भीड़ से अलग कर देती हैं, अगर आपके पास वो क्वालिफिकेशन है तो आप उसके अंदर ज़रूर ऐड कीजिएगा, ठीक है। तो ये हमारे पास क्या हो गई हैं कुछ ऐसी चीज़ें जो आपको ज़रूरी जाननी होती हैं, और मुझे पता है कि बहुत सारे बच्चों के कमेंट्स इसी बेस पर आते हैं कि मैम फिल कैसे करना है, कितनी सैलरी रहती है, ठीक है, और किस बेस पे इसका जो है सिलेक्शन होता है। तो आई होप कि मैंने आपके सारे आंसर्स पहले ही दे दिए हैं, ठीक है, जो भी आपकी क्वेरी रहने वाली थी, ठीक है।
और इसके लिए जैसे इसने लिखा है कि आप विजिट कर सकते हैं इनकी website for qualification requirements H K R H K M L है ना, एच के रोजगार आज H K R N L dot I T I Haryana dot government dot in, ठीक है। ये जो इनकी वेबसाइट है इस पर आप विजिट कर सकते हैं और जो भी क्वालिफिकेशन इनकी है वहाँ से आप कंफर्म कर सकते हैं अगर कहीं भी कोई मिसिंग पॉइंट रह गया है तो, ठीक है। ऑफलाइन इनके लिए रजिस्ट्रेशन नहीं कर सकते हैं आप। And the last date visit the website at the rate this, ठीक है। ये हमारे पास सिक्स टेन जो है नोटिफिकेशन निकला है और इसके लिए आप जो है अप्लाई कर सकते हैं। इसके बावजूद भी अगर कोई आपका डाउट रह गया है तो आप हमसे डिस्कस कर सकते हैं, कमेंट बॉक्स में डाल सकते हैं, then I will reply you for the same. एक और चीज़ मैं आपके साथ इसमें डिस्कस करना चाहती थी कि इसने लिखा है एचएसएससी ने कि अभी tgt के पदों पर भर्तियां निकली हैं सात हज़ार चार सौ इकहत्तर, अभी पीजीटी के पदों पर भी भर्तियां बहुत जल्द निकलने वाली है। तो जो बच्चे स्क्रीनिंग के एग्ज़ाम में tgt में जो इंडल्ज हुए हैं, जिसके लिए पाँच से आवेदन शुरू हो गए हैं, वो अब पीजीटी के लिए भी अपनी तैयारियाँ शुरू कर दें, क्योंकि बहुत जल्द पीजीटी के लिए भी वैकेंसीज जो हैं आने वाली।